Hello everyone, good morning. आप सभी लोगों का स्वागत है चैनल में। आज देखिए पढ़ेंगे हम लोग इंग्लिश ग्रामर का मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक Voice. अब देखिए समझेंगे पहले Voice को हिंदी में क्या कहते हैं। देखिएगा Voice को हिंदी में वाच्य कहा जाता है। देखिएगा क्या बोलेंगे, Voice को हिंदी में वाच्य कहते हैं। अब समझेंगे आज हम टॉपिक समझेंगे आज का वीडियो में कि Voice के कितने types होते हैं और Voice होता क्या है, डिफाइन Voice के बारे में। सबसे पहले देखिएगा इंग्लिश ग्रामर का इंपॉर्टेंट टॉपिक ये Voice है। सबसे पहले समझेंगे फ्रेंड्स की डिफाइन Voice. और सबसे पहले चैनल को आप वीडियो को अधिक से अधिक शेयर अवश्य करें, अगर अच्छा लगे लाइक अवश्य करें वीडियो को। आइए सबसे पहले समझेंगे डिफाइन Voice मीन्स Voice होता क्या है, किसको कहते हैं Voice. आइए नंबर फर्स्ट क्वेश्चन समझेंगे यहाँ से, डिफाइन Voice यानी कि Voice क्या होता है, मीन्स कहेंगे व्हाट इज Voice. अब देखिए Voice एक आर्ट है जो statement बनाने की काम आता है, जो statement बनता है। तो क्या बोलेंगे, Voice is an art of making a statement. आइए देखिए इसका हम आंसर करेंगे कि Voice होता क्या है। तो ये क्या लिखेंगे, Voice, Voice is an art, art of making a statement. Voice is an art, Voice क्या है, एक कला है। Of making a statement, statement बनाने की जो काम, जो statement बन-, बनाया जाता है उसे Voice कहा जाता है। तो यहां से आपको समझ में आ गया होगा कि Voice का डेफिनेशन क्या होगा। डिफाइन Voice को आपको आंसर करना है, Voice is an art of making a statement. Voice एक आर्ट जो statement बनाने की काम आती है। आज का वीडियो में समझेंगे कि Voice होता क्या है, Voice के how many types of voice और Voice को यूज कैसे करेंगे। आइए अब समझते हैं जरा Voice के टाइप। देखिएगा, दीजिएगा आप लोग भी अपना कॉपी निकाल लें। आइए लिखिए, देखिए Voice का लिखेंगे हेडिंग। देखिए there are two types of voice. Voice के दो प्रकार होते हैं, एक होते हैं आपका Active Voice और सेकंड होता है आपका Passive Voice. आइए लिखेंगे, दो Voice होता है, एक देखिए आपका हो जाएगा Active Voice।
नंबर फर्स्ट हो जाएगा आपका देखिए Active Voice, और Voice का नंबर सेकंड कहा जाए तो बोलेंगे इसे Passive Voice। Voice का नंबर फर्स्ट देखेंगे तो बोलेंगे Active Voice, और नंबर सेकंड वन ही होगा आपका Passive Voice। आइए अब समझते हैं कि Active Voice क्या होता है और Passive Voice किसे कहते हैं। आइए अब जरा समझते हैं उसके बारे में। अब देखिए Active Voice मतलब होता है डायरेक्ट के रूप में किसी चीज को अकॉर्डिंग टू कर्ता के रूप में कोई वर्ड कहना, उसे Active Voice कहा जाता है। जैसे अगर सिंपल, अगर सिंपल रूप में कह दिया जाए क्या चीज, He writes a letter, तो ये आपका सेंटेंसेस जो है एक आपका Active Voice का है। अभी हमको समझाएँगे कैसे अब Active Voice क्या होता है, Passive Voice क्या होता है, कैसे इसको चेंज करेंगे और इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स को भी हम सीखेंगे आज Voice का। आइए समझेंगे सबसे पहले अब Active Voice होता क्या है। देखिए करेंगे यहाँ पे डिफाइन Active Voice। देखिए क्या करेंगे, define Active Voice means Active Voice क्या होता है जैसे उसके बारे में समझेंगे हम। देखिए Active Voice क्या होता है, एक एक्शन है जो कि ये डोमिनेट करता, डोमिनेंस करता है कर्ता पे of subject is kept in Active Voice। वो सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है कि वो किस चीज के बारे में बताया जा रहा है, उसे हम Active Voice कहेंगे। क्या देखिए बोलेंगे, an action, an action in the, an action in the dominance of, dominance of subject is kept in Active Voice. तो क्या होगा, एन एक्शन, ऐसा एक्शन इन द डोमिनेंस। एक वर्ड देखिए आपका आया है डोमिनेंस, इसका मतलब होता है कर्ता धर्ता।
क्या कहेंगे? कर्ता धर्ता को बोलेंगे हम dominance of subject is kept in active voice. जो सब्जेक्ट में होता है वो Active Voice जो रखता है उसे Active Voice कहा जाता है। अगर बात किया जाए Active Voice का एग्जाम्पल पे तो क्या बोलेंगे? He writes a letter. He writes a letter एक Active Voice का सेंटेंस है कि He writes a letter. यहां देखिए आपका कर्ता कौन है, एक ही आपका सब्जेक्ट है। तो आपका देखिए वो सब्जेक्ट पे जो पड़ता है, जो कर्ता डोमिनेंस करता है सब्जेक्ट पे, उसे हम Active Voice के अंतर्गत रखा जाता है। इसी कारण क्या कहेंगे, ये हो जाएगा आपका He writes a letter, Active Voice का ये सेंटेंस है। आइए कुछ और भी हम एग्जाम्पल देखते हैं इसके, इसके साथ, जैसे बोलेंगे क्या चीज, Sita cooks food. Sita cooks food, ये देखिए डोमिनेंस किस पर किया जा रहा है, सीता पे किया जा रहा है। तो सीता कुक्स फूड भी आपका क्या है, एक Active Voice का सेंटेंस है। अब देखिए यहाँ पे Active Voice आने के लिए सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट होना बहुत जरूरी है। अब देखिए यहाँ पे सीता में ये आपका एक सब्जेक्ट है, कुक्स ये आपका एक वर्ब है और फूड यहाँ पे बात हो रही है तो ऑब्जेक्ट की बात हो रही है। तीन चीज का है, जो एस है इसका एस मतलब हो गया, एस मतलब हो गया आपका, देखिए एस मीन्स सब्जेक्ट, सीता जो है वो एक सब्जेक्ट के रूप में है, और भी जो है वो आपका एक कुक मतलब होता है खाना बनाना, सीता कुक्स फूड, सीता खाना बनाती है, तो कुक्स आने की ये हो गया भी फॉर वर्ब, और फूड ओ, ओ मतलब क्या हो गया आपका, ये ऑब्जेक्ट हो गया। क्या हो गया, ये एक ऑब्जेक्ट के रूप में यूज किया जा रहा है। तो ये आपका बोलेंगे अकॉर्डिंग टू ये क्या है, एक Active Voice का सेंटेंस है। आइए समझेंगे Passive Voice किसे कहते हैं। सेम होगा जहां हम डोमिनेंस इसमें भी किया जाएगा, लेकिन यहाँ पे ऑब्जेक्ट में किया जाएगा, ऑब्जेक्ट के रूप में रखा जाएगा, तो उसे हम बोलेंगे क्या चीज, हम उसे Passive Voice कहेंगे। बस उसका ऑपोजिट के रूप में लिखना वो कहलाता है Passive Voice. आइए हम नेक्स्ट आपका डिफाइन समझेंगे। Define passive voice, define passive voice. अब समझेंगे Passive Voice क्या होता है। आइए जैसे समझते इसके आंसर को क्या बोलेंगे। एन एक्शन, एक कोई एक्शन लिया जाएगा, इन द डोमिनेंस मीन्स कर्ता धर्ता कौन रहेगा, in action in the dominance, an action in the dominance of the, of the object, किस पर रहेगा ये, ऑब्जेक्ट पर रहेगा, of the an action in the dominance of the object is kept in passive voice. देखिए अब ये एक्शन जो है, कोई एक्शन होगा इन द डोमिनेंस में क्या बताया आपको, कर्ता धर्ता किस पर करेगा अब, ऑफ द ऑब्जेक्ट। अब ये ऑब्जेक्ट पे ये हो जाए, कर्ता किस पर पड़ेगा अब, ऑब्जेक्ट पे पड़ेगा। Is kept in passive voice, तो क्या होगा, रखा उसे हम Passive Voice के अंतर्गत रखते हैं। अगर जो पड़ता है सब्जेक्ट पे पड़ता है कर्ता, उसे हम कहते हैं Active Voice, और जो ऑब्जेक्ट पे पड़ता है उसे कहा जाता है Passive Voice। आइए कुछ और समझते हैं, क्या बताएँ आपको। Voice के टू types हो गए, एक Active Voice, सेकंड हो गया Passive Voice। अगर डायरेक्ट रूप में किसी चीज को बोला जाए वो Active Voice कहला जाता है, उसी को अगर रिवर्स तरीके से बोला जाए, उसी को घुमा के कहा जाए, इट्स कॉल्ड कहते हैं Passive Voice। समझने वाली बात क्या है कि अगर सब्जेक्ट, अगर सब्जेक्ट पे कर्ता पड़ता हो वो कहलाता है Active Voice, और वही अगर ऑब्जेक्ट पे पड़ता हो कर्ता तो कहाएगा Passive Voice कहलाएगा। आइए हम समझते हैं एग्जाम्पल, आप Passive Voice के एग्जाम्पल देखेंगे। एग्जाम्पल ऑफ Passive Voice, देखिए यहाँ पे बताए थे आपको He writes a letter, एक आपका क्या है ये एक Active Voice का सेंटेंस है। अब देखिए यहाँ पे ही जो था, ही ओ ही एक सब्जेक्ट के रूप में यूज किया गया है, राइट्स जो है आपका ए एक वर्ब के रूप में यूज किया है, और a letter जो है ये एक ये आपका एक ऑब्जेक्ट के रूप में यूज किया गया है। मीन्स हमको एक्टिव से Passive बनाने के लिए तीन चीज का आना बहुत जरूरी है, एक सब्जेक्ट का, उसके बाद वर्ब का होना और थर्ड में आपका ऑब्जेक्ट का होना। ये तीन चीज आपका बहुत इंपॉर्टेंट है Voice. ये वीडियो आप देख लीजिएगा, Voice आपको बहुत ही इजी रूप में समझ में आना लगे, आने लगेगा। बहुत ही सिंपल तरीके से आपको हम डिटेल से Voice के बारे में आज बता रहे हैं। ये लेक्चर का आपका देखिए Voice का फर्स्ट वीडियो होगा, इसके पहले वीडियो और ये बनाए थे Voice का, लेकिन वो डिटेल से नहीं था। ये पूरा फुल डिटेल से आपको हम Voice के बारे में पढ़ा रहे हैं ताकि आप बढ़िया से इसके बारे में स्टडी कर सके। अब He writes letter, ये आपका सब्जेक्ट है, राइट्स आपका वर्ब, लेटर क्या है, आप ऑब्जेक्ट की बात किया जाए। अब जब इसका हम बनाएँगे Passive Voice एग्जाम्पल देखिए कैसे करेंगे। A letter क्या है देखिए, अब ये है मेन अब जो है क्या लिखें, एन एक्शन। अब कहां जाएगा, डोमिनेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट। अब ऑब्जेक्ट पे जाएगा। ऑब्जेक्ट क्या पड़ेगा देखिए यहाँ पे A letter. तो यहाँ पे एग्जाम्पल क्या लिखेंगे, A letter, ये हो गया A letter. उसके बाद क्या होगा देखिए, A letter क्या है आपका, एक सिंगुलर है। अगर सिंगुलर है तो आपको लगाना है ईज, अगर बात रही प्लूरल का तो आपको लगाना है आर, तो हो जाएगा A letter is. अब यहाँ पे देखिए आपको आना है वर्ब के पास, वर्ब क्या है तो राइट है। अब राइट जो है ये इसमें लगा हुआ है एस, तो एस बोलेंगे एस और एस का फॉर्म, या तो बोलेंगे वर्ब का ये फिफ्थ फॉर्म लगा। फिफ्थ फॉर्म क्या बोलते हैं, एस और एस को वर्ब का फिफ्थ फॉर्म रूप कहा जाता है। तो ये फिफ्थ फॉर्म रूप लगा हुआ है आपका एस और ईएस का। तो जब भी आपको Passive Voice में चेंज करना है तो आपको हेल्पिंग वर्ब के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म को यूज करना है। जब भी आप एक्टिव से Passive Voice बनाइएगा फ्रेंड्स, तो आपको क्या करना है, third form of the verb का यूज करना है। तो A letter is, अब देखिए राइट्स लिखा हुआ है तो यहाँ पे करना होगा, राइट का आपको थर्ड फॉर्म हो जाता है रिटेन, तो यहाँ करेंगे a letter is, a letter is written. अब उसके बाद क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे बाई लगेगा। जब आपको इस सब्जेक्ट को लिखना है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बाई लिखेंगे तो हो जाएगा A letter is written. अब देखिए ही का जब हम चेंज करते हैं एक्टिव से Passive Voice में तो ये पर्सन्स चेंज हो जाते हैं, ही का हिम में चेंज हो जाता है। तो देखिए क्या बन गया, a letter is written by him.
उसके द्वारा लेटर लिखा जाता है। अब यहाँ पे क्या है, बाई का मतलब होता है द्वारा के सेंस में यूज करना। अगर जब आपका सब्जेक्ट में ही हो, अब जब आपको आपको बनाना है Passive Voice, then आपको क्या करना है कि ही का आपको जब Passive Voice बनाइएगा तो पर्सन्स को चेंज किया जाता है, ही के स्थान पे हम हिम को लिखते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे लेटर देखिए यहाँ पे क्या था, ऑब्जेक्ट में था, अब यहाँ पे क्या बन गया है, अकॉर्डिंग टू ये सब्जेक्ट बन गया है आपका ऑल लेटर। Then आपको इज एम आर का यूज करना है अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट देखना है। और लेटर क्या है आपका, सिंगुलर था तो उसके साथ सिंगुलर वर्ब आएगा, मीन्स is आएगा। Then verb में देखिए आपका वर्ब कुछ कोई भी लिखा हो, we one हो या तो आपको वी फाइव कुछ भी वर्ब हो, तो आपको जब Passive Voice बनाना है तो Passive Voice में आपको थर्ड फॉर्म करना है, राइट का थर्ड फॉर्म होता है रिटेन। Then आपको बाई का यूज करना है तो a letter is written by. अब देखिए ही, यहाँ पे ही जो था उसे ही का हम जब बनाते हैं चेंज करते हैं तो आपका हो जाता है हिम हो जाता है। आइए अब समझेंगे रूल्स क्या होता है, change active into passive voice का रूल्स क्या होते हैं, आप समझेंगे बहुत ही इजी तरीके से। आइए लिखेंगे सबसे नेक्स्ट देखिए आपका हम पॉइंट देंगे rules to rules to change active into passive, active into passive. देखिए रूल्स कैसे हम चेंज करते हैं इसको एक्टिव से पैसिव के लिए क्या रूल्स होता है, क्या एक नियम है जो हम एक्टिव से पैसिव की ओर से चेंज करते हैं। सबसे देखिए फर्स्ट फॉर्म अगर कहा जाए, इसके फर्स्ट अगर इंपॉर्टेंट रूल की बात किया जाए, देखिए बी फॉर्म, क्या देखिए आपका है बी फॉर्म प्लस उसमें क्या लगाना है आपको भी थ्री। बी फॉर्म में आपको भी थ्री मतलब क्या होता है, third form of the verb, तो ये बन जाता है आपका क्या जी, देखिए ये बन जाता है Passive Voice बन जाता है। क्या बताएँ, be form plus B three, B का जो फॉर्म होता है उसमें क्या लगाना है, अगर भी थ्री को हम ऐड कर देते हैं तो बन जाता है वो हमारा Passive Voice बन जाता है। आइए अब समझते हैं बी फॉर्म के यूज को कि बी फॉर्म हमारे क्या-क्या होते हैं। आइए देखिएगा बी फॉर्म, बी। अब देखिए बी का जनरली अगर बात किया जाए we one, अब देखिए कुल मिला के फाइव वर्ब्स होते हैं, V one, V two, V three, V four and V five होते हैं। अब देखिए यहां लिखे हैं we one, next देखिए लिखे हैं we to, next क्या लिखे हैं we three, next है we four और नेक्स्ट आपका क्या है तो वी फाइव है। अब देखिए बी का अगर we one कहा जाए तो होता है आपका एम is M R, एक मिनट, एम आर और आपका खुद एक क्या होता है तो बी हो जाता है। ये आपका क्या हो गया we one के रूप में लिखेंगे एम आर और आपका बी हो जाएगा we one के फॉर्म में। अगर बात किया जाए इसके we to को, अगर बी का we to कह दिया जाए मतलब उसके पास्ट के रूप में, we to मतलब क्या होता है सिंपल पास्ट में, तो सिंपल पास्ट में देखिए क्या हो जाएगा आपका वाज और वर, दो चीज लिखा जाता है। कब, जब हम सिंपल पास्ट में करते हैं, मतलब ये बात किया जाए we to का तो हो जाएगा वाज और वर हो जाएगा। ये we one के रूप में लिखा गया है, ये we to बताएंगे, ये we three हो जाएगा, ये we four हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका वी फाइव हो जाएगा। तो क्या बताएं, देखिए we to में वाज और वर को लिखा जाता है और we three बन जाता है इसका been, V three B double E N been बन जाता है। अगर बात किया जाए इसके we four को, we four की बात किया जाए तो क्या लगाते हैं, बी में हम I N G को ऐड करते हैं, तो क्या देखिए बन जाएगा, ये बीइंग बन जाएगा। We four में बी में I N G लिखते हैं तो बन जाता है आपका बीइंग, और इसे कहते हैं we four कहा जाता है। अगर बात किया जाए वी फाइव का, वी फाइव हो जाता है इज। आइए जरा समझते हैं, कोई भी वीडियो को हमारा स्किप ना करें, शुरू से लेकर लास्ट तक अवश्य वॉच करें। एक बार में आपको हर कुछ जो है इंग्लिश ग्रामर का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वॉइस आपको इजी में समझ में आ जाएगा। बहुत ही शानदार तरीके से आप बता रहे हैं, जरूर वीडियो को देखें। क्या लिखे हैं, rules to change active into passive कैसे चेंज किया जाए उसके हम रूल्स को बता रहे हैं।
अब यहाँ लिखे बी फॉर्म, किसके फॉर्म को लिखे हैं? Be form plus V three. अगर बी फॉर्म में अगर we three को मिला दिया जाए तो आपका वो बन जाता है Passive Voice, वो चेंज हो जाता है, एक्टिव से Passive Voice चेंज हो जाता है। अब बी का फॉर्म में देखिए, अगर बात किया जाए we one का, V two, V three, V four, V five. V one means क्या हो गया? First form of the verb. V two क्या हो गया? Second form of the verb. V three क्या हो गया? Third form of the verb. V four क्या हो गया? Fourth form of the verb and V five हो गया fifth form of the verb. अगर बात किया जाए इसके we one को तो बोलेंगे एम, आर और बी, ये क्या होंगे, हम we one में यूज करते हैं। अगर इसी का we to यानी कि इसके पास्ट देखा जाए, पास्ट फॉर्म क्या है, इसको पास्ट फॉर्म कही या तो कहेंगे we to कहेंगे, तो हो जाएँगे वाज और वर होंगे। ये तो पास्ट फॉर्म में कहेंगे या तो इसे हम क्या है we to कहेंगे, तो हो जाएगा वाज और वर। तो बात किया जाए we three का, तो we three देखिए हो जाएगा आपका बीन। बीन क्या है, एक we three के रूप में यूज किया गया है बीन को, बीन हो गया आपका we three. देखिए क्या लिखिए, बी में अगर we three लगाया जाए तो क्या बन जाएगा वो Passive Voice. हम हमेशा बोले कि passive voice is always used as third form of the verb. Passive voice में third form of the verb के रूप में यूज किया जाता है। तो ये देखिए आपका बन गया बीन we three. यही बी में, ये जो बी में अगर आप I N G add करते हैं तो बन जाता है we four, यानी क्या कहलाएगा वो, बीइंग कहलाएगा। बी में ऐड कर दिया जाए I N G तो हो जाएगा आपका बीइंग, यानी कि fourth form of the verb हो जाएगा। फिर है आपका वी फाइव, वी फाइव हो जाएगा is. Is क्या है आपका, एक वी फाइव के रूप में यूज करते हैं। तो ये बी, बी फॉर्म का ये स्टोरी है। तो आपको Passive Voice चेंज करना है तो कभी क्या है कि एम आर लगाना है, बी लगाते हैं, कभी आपको वाज और वर लगाना है, then आपको थर्ड फॉर्म में क्या करना है, बीन लगाना है। बीन मतलब क्या बोले, बी में आप we three लगा देंगे, मतलब कोई भी वर्ब में आपको अगर third form of the verb लगाना है तो बीन ये क्या है, बी का थर्ड फॉर्म हो। बीइंग क्या हो गया, जब कहीं I N G के फॉर्म की बात किया जाए वहाँ आपको बीइंग लगाना है और वी फाइव में ईच का यूज करेंगे। चलिए अब हम समझेंगे आगे कि इसको चेंज कैसे करते हैं। चेंज the persons के बारे में समझेंगे कि हम अगर किस सब्जेक्ट को रहा, अगर हम सब, अगर एक्टिव से Passive Voice जाएँगे तो हम उस पर्सन्स को कैसे चेंज करेंगे। अब हम समझेंगे उस टॉपिक्स के बारे में चेंज the Person कैसे किया जाए। नेक्स्ट टॉपिक सीखेंगे चेंज the Person.
क्या देखेंगे, चेंज the Person. अब Person को चेंज जब कीजिएगा एक्टिव से Passive Voice, आइए समझते हैं। अगर आप चेंज करते हैं एक्टिव से Passive Voice, या तो चेंज कीजिएगा कहीं अगर मिल जाए आपको अपोजिट उसका कह दिया जाए, पैसिव से चेंज करना है आपको Active Voice. तो हम दो तरीके से सीखेंगे कैसे हम एक्टिव से पैसिव चेंज करते हैं और कैसे इसको पैसिव से एक्टिव चेंज करते हैं। अगर आपका Person देखिए आई है और चेंज करना है इसको, तो देखिए आई का जो हम चेंज करेंगे एक्टिव से Passive Voice में तो ये बन जाता है आपका मी बन जाता है। अगर मी से चेंज करना है तो मी का आपका बन जाएगा आई बन जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए Person है वो है We. We से अगर चेंज करना है आपको एक्टिव से Passive Voice में तो वी का चेंज होके बन जाता है us. We का चेंज होके us बन जाता है। मीन्स अगर वी आपको अगर दिखाई पड़े, अगर ऑब्जेक्ट में चेंज करना है तो वी का us बन जाता है। अब ये देखिएगा आई और वी दोनों को क्या कहते हैं, दोनों को फर्स्ट Person कहा जाता है। आई और वी दोनों को फर्स्ट Person कहा जाता है। अब फर्स्ट Person की बात किया जाए तो आई आपका एक सिंगुलर नंबर है और वी आपका क्या है तो एक प्लूरल नंबर है। मीन्स कह सकते हैं first person singular number I है और फर्स्ट Person के प्लूरल नंबर वी है। जब पर्सन्स को चेंज करेंगे तो आई का मी हो जाएगा और वी का us हो जाएगा, वी का आपका us हो जाएगा। अगर बात किया जाए नेक्स्ट आपका देखिए Active Voice में अगर आपका सब्जेक्ट में यू है, चेंज करते हैं इसके Passive Voice में, देखिए आपका यू का यू ही रहता है। मीन्स अगर हम एक्टिव से Passive Voice चेंज करेंगे तो यू का यू होगा, मतलब सेम एज it is हम उसे क्या करते हैं लिख देते हैं, मीन्स सेम it is वो लिखा जाता है। अगर यू है आपका सब्जेक्ट में तो यू भी आपका फिर आपका क्या हो जाएगा, जब एक्टिव से Passive Voice करेंगे तो यू का आपका यू होगा। हम सभी का एग्जाम्पल भी जब देखते जाएँगे ताकि आपको इसको बनाने में बहुत इजी लगे।
अब बात किया जाए यू, यू क्या है, तो कि यू एक सेकेंड Person है। अब you second Person दोनों होता है, एक सिंगुलर सिंगुलर नंबर का यूज करते हैं और प्लूरल नंबर यूज करते हैं, दोनों होता है आपका you according to singular number और प्लूरल नंबर। अब बात किया जाए यू के बाद, देखिए यू के बाद देखेंगे तो ही, अगर ही को Persons आपको चेंज करना है तो ही को जब हम चेंज करेंगे एक्टिव से Passive Voice तो ही का हो जाएगा आपका हिम हो जाएगा। ही कब यूज करते हैं, ही आपका थर्ड Person सिंगुलर नंबर होता है और ही यूज किया जाता है बॉयज के लिए, मीन्स कह सकते हैं पुरुष जाति के लिए ही का यूज किया जाता है। अब जब ही आपको एक्टिव में है और Passive Voice चेंज करना है तो ही का आपका हिम हो जाता है। नेक्स्ट अगर बात किया जाए सी, सी आपका अगर Active Voice में इसके Persons को अगर चेंज करेंगे तो सी का हर हो जाएगा। आपका Passive Voice में ये देखिए चेंज हो रहा है, एक्टिव से पैसिव को बता रहे हैं कैसे आपको चेंज करना है, चेंज the Person. आपका हेडिंग लगा हुआ है Voice में चेंज the Person, Persons को कैसे हम चेंज करेंगे। आई है तो आप चेंज करना है me में, जब आप एक्टिव से बनाइएगा Passive Voice. ये आपका एक्टिव है और यहाँ पे बात हो रही है पैसिव का। तो सी जो यूज होता है वो आपका गर्ल्स आने के स्त्री जाति बोध के लिए हम सी का यूज करते हैं। आइए नेक्स्ट देखेंगे आपका, देखिए अगर किसी का नेम हो, अगर बात किया जाए किसी का अगर नेम हो जाए तो अगर any name, any name means क्या, किसी का कोई अगर सिंगल नेम अगर Active Voice में है Passive Voice में कह दिया जाए तो वही नेम हो जाए। बात किया जाए अगर एग्जाम्पल के तौर पर, अगर सीता है या तो कहेंगे गीता है या तो बोलेंगे राम, कोई भी अगर नेम हो तो सेम it is वही आपको नेम लिख देना है, सीता, गीता, राम, मतलब कि same is same as it is वही नेम आपको लिख देना है। अगर Active Voice में हो सेम it is वही नेम आपको लिखना है तो वही हो जाएगा आपका Passive Voice, नीचे आपको चेंज नहीं करना है। अगर बात की जाए नेक्स्ट आपका देखिए है दे, अगर दे आपका Active Voice में इसको चेंज करेंगे Passive Voice में तो दे का देम करेंगे। दे का अगर Active Voice से Passive Voice किया जाए तो दे का देम करते। ऐसे क्या करना है आपको, एक्टिव जब Passive Voice करना है तो ऐसे क्या करना है आपको, चेंज करके देखना है। आइए देखिए, टेंस सीखने के पहले आपको, ए, Voice सीखने के पहले एक मिनट, आपको टेंस के बारे में जानकारी होना हल्का सा बहुत जरूरी है। बहुत लोगों को टेंस की नॉलेज अच्छी तरीके से होती है। हम डायरेक्ट इसी पर आए हैं देखिए Voice का। अब देखिए टेंस के बारे में सुने होंगे कि तीन प्रकार के टेंस होते हैं। हल्का सा नॉलेज दे दे टेंस के बारे में। तो टेंस तीन प्रकार कौन कौन होते हैं, एक प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और थर्ड आपका होते हैं एक फ्यूचर टेंस। अब प्रेजेंट टेंस मतलब क्या हो गया, जो बताएगा वर्तमान के बारे में, और पास्ट टेंस हो गया भूतकाल के बारे में, और फ्यूचर टेंस हो गया बताया जो भविष्य काल के बारे में। ये तीन प्रकार के टेंस होते हैं और उसमें भी क्या है, हम लोग Voice उसको चेंज करके बनाते हैं। अगर इसमें बात किया जाए कि कैसे इसको बनाया जाए, क्या इसका स्ट्रक्चर, सबसे पहली बात एक जानेंगे हम लोग नोट। नोट क्या कहेंगे, in passive voice, in passive voice is always be used as third form of the verb. ये समझिए, in passive voice, passive voice में is always be हमेशा used as third form of the verb. आपको third form of the verb को यूज करना है हमेशा Passive Voice में, चाहे वो किसी भी टेंस का, किसी सेंटेंस का बनाइएगा तो आपको हमेशा यूज करना है third form of the verb use करना है। हम और इसका नेक्स्ट वीडियो में इसके हम कैसे टेंस को चेंज करते हैं, इसका स्ट्रक्चर क्या होंगे, हम नेक्स्ट वीडियो में लेके आएँगे। हमारे वीडियो देखने के लिए आप लाइक अवश्य करें। ओके, इस वीडियो में और भी हम इसके बारे में बढ़िया तरीके से लेके आते हैं। Thank you.